This video is sponsored by Neeraj Publication. June 2023 term and exam की प्रिपरेशन करने के लिए IGNOU के स्टूडेंट को Neeraj Publication की तरफ से एक स्पेशल ऑफर दिया जा रहा है, जिसमें अगर आप IGNOU का गाइड बुक 500 से ज़्यादा का परचेस करते हो तो आपको फ्लैट 50% का डिस्काउंट दिया जाएगा। साथ ही साथ अगर आप पेमेंट पेज पे अगर एक स्पेशल प्रोमो कोड यूज करते हो AH2022 तो आपको अलग से एक्स्ट्रा डिस्काउंट दिया जाएगा। उसके लिए आपको Neeraj Publication का ऑफिशियल वेबसाइट neerajbooks.com से ऑर्डर करना होगा। परचेज करने का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, तो आप लोग इस ऑफर का डेफिनेटली फायदा उठा सकते हैं।
Hello everyone, welcome to my YouTube channel AH Helpline. कैसे हैं आप लोग? सो, इस वीडियो में हम लोग पांच इंपॉर्टेंट अपडेट के बारे में बात करेंगे जो IGNOU की तरफ से और IGNOU के Different Regional Centre की तरफ से रिलीज की गई है, जिसके बारे में आप लोग को जानना जरूरी है। आप लोग वीडियो को ध्यान से और कंप्लीट जरूर देख लीजिएगा। ah helpline channel पे फर्स्ट टाइम आए हैं, IGNOU के स्टूडेंट हो तो हर एक एक ट्रस्टेड एंड ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन पाने के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना। जो पहला अपडेट है वो है टर्म एंड एग्जाम Result को लेकर। दिसंबर दो हज़ार बाईस टर्म एंड एग्जाम के लिए IGNOU ने एक और अपडेट पब्लिश किया है। स्टेटस अभी आप लोग 20 अप्रैल तक देख पा रहे होंगे। अभी तो ऑलमोस्ट जितने भी स्टूडेंट हैं उन सबका ही Result डिक्लेयर किया जा चुका है। बस अब गिने चुने ही कुछ हजार स्टूडेंट बचे होंगे जिनका Result पेंडिंग होगा। तो जो भी स्टूडेंट का Result पेंडिंग है वो लोग अपना Result चेक कर सकते हैं। ज़्यादातर स्टूडेंट का रीचेकिंग का Result पेंडिंग है, क्योंकि इस बार रीचेकिंग के लिए काफ़ी लेट से पोर्टल स्टार्ट किया गया था, इसलिए स्टूडेंट ने भी लेट से अप्लाई किया था और उनका Result डिक्लेयर होने में टाइम लग रहा है। रिवैल्यूएशन का भी एक और अपडेट आ गया है, आप लोग अपना Result चेक कर सकते हैं। रिवैल्यूएशन का Result चेक करने में स्टूडेंट को एक प्रॉब्लम फेस हो रहा है जो जिसके बारे में मैं आप लोग को बता देना चाहूँगा। जब भी आप लोग Revaluation Result का पोर्टल पे जाते हो कि चेक करने के लिए, तो वहाँ पे इस तरीका से एरर शो करता है और वहाँ पे शो करता है your connection is not private. ठीक है, तो इसको देखकर स्टूडेंट अपना Result ही चेक नहीं कर पाते हैं, उनको लगता है कि हाँ पोर्टल में प्रॉब्लम है, लेकिन इससे कोई इशू नहीं है, पोर्टल में कोई प्रॉब्लम नहीं है। एक्चुअली IGNOU का वो जो HTTPS जो SSL certificate है वो एक्सपायर हो चुका है, जिसके बाद से ये अभी शो कर रहा है your connection is not private. लेकिन फिर भी आप लोग अपना Result चेक कर सकते हो इस पोर्टल से। कैसे चेक करना है, जैसे ही इस तरीका का एरर शो करे ना, तो यहाँ पे आपको एक एडवांस का ऑप्शन मिलेगा, इसके ऊपर क्लिक करना। उसके बाद से नीचे में एक ऑप्शन मिलेगा प्रोसीड टू, ठीक है, इसके ऊपर क्लिक करोगे तो इस तरीका से पोर्टल ओपन हो जाएगा एंड उसके बाद से आप लोग अपना Result चेक कर सकते हो। ठीक है, यहाँ पे देखो पोर्टल ओपन हो गया एंड यहाँ पे आप अपना इनरोलमेंट नंबर पुट करके अपना रिवैल्यूएशन का Result चेक कर सकते हो। ठीक है, तो आप लोग को यही करना है, जब भी आएगा एडवांस के ऊपर क्लिक करना है, फिर प्रोसीड टू के ऊपर क्लिक करना है और इस तरीके से पोर्टल हो जाएगा ओपन। ओके ना, ये दो अपडेट था। तीसरा अपडेट है बहुत इंपॉर्टेंट Study Material को लेकर। Study Material को लेकर तो काफ़ी स्टूडेंट को प्रॉब्लम हो रहा है क्योंकि Study Material उनको टाइम पे मिल नहीं पा रहा है ना। Kolkata Regional Centre की तरफ से Study Material को लेकर दो लिस्ट रिलीज किया गया है। पहला लिस्ट ये है कि जो भी स्टूडेंट का Study Material रिटर्न चला गया है, ठीक है, उसको लेकर IGNOU ने एक अलग सा I mean list release किया है। uh, इसमें वो सब स्टूडेंट का नाम है जिनका Study Material पहुंच नहीं पाया है और रिटर्न चला गया है। तो जब भी रिटर्न चला जाता है ना, तो वो रीजनल सेंटर के पास उसको भेज दिया जाता है एंड वहां से स्टूडेंट कलेक्ट कर सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे सिर्फ वही स्टूडेंट का नाम है जिनका Study Material मिला नहीं है और रिटर्न चला गया है, तो वो लोग रीजनल सेंटर विजिट करके अपना Study Material कलेक्ट कर सकते हैं अगर आपका नाम इस लिस्ट में हो तो, ठीक है। जिसका जिसका नाम इस लिस्ट में है तभी आप लोग जा सकते हो। उसके साथ साथ में एक और लिस्ट IGNOU की तरफ से, I mean Kolkata regional centre की तरफ से रिलीज किया गया है, ये भी Study Material का ही है। ये वो सभी स्टूडेंट का नाम है इस लिस्ट में जिनका Study Material IGNOU हेडक्वार्टर की तरफ से डायरेक्ट Kolkata रीजनल सेंटर को ही भेजा गया है ताकि वो लोग स्टूडेंट को डिस्ट्रीब्यूट कर दें, ठीक है। तो यहाँ पे एक अलग लिस्ट है, इस लिस्ट में भी आप अपना नाम चेक कर लेना। अगर आपको अभी तक Study Material नहीं मिला हो तो देयर इज अ पॉसिबिलिटी कि हेडक्वार्टर ने डायरेक्ट रीजनल सेंटर को भेज दिया है और कुछ वजह से, आई मीन एड्रेस का वजह हो सकता है या और कोई अदर वजह हो सकता है जिसकी वजह से डायरेक्ट रीजनल सेंटर को भेज दिया गया, तो आप लोग डायरेक्टली वहां पे जाके कलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। उसको लेकर नोटिस भी रिलीज कर दिया गया, बता दिया गया है कि मंडे से फ्राइडे सुबह ग्यारह बजे से चार बजे तक आप जा सकते हो और आपको बस एक IGNOU का ओरिजिनल आई कार्ड लेके जाना पड़ेगा। बट याद रखना कि अगर इन दोनों लिस्ट में आपका नाम हो तभी आप लोग जाना, मंडे से फ्राइडे IGNOU का आई कार्ड लेकर एंड उसके बाद से जाके कलेक्ट कर सकते हो। अगर आप मान लो नहीं जा पा रहे हो तो आप कोई और पर्सन को भी भेज सकते हो अपने बिहाफ में, उनके पास भी अगर IGNOU का आई कार्ड होना चाहिए, आपका, आप अपना IGNOU का आई कार्ड दे दो तब भी हो जाएगा, और एक ऑथराइजेशन लेटर देना पड़ेगा कि someone else is collecting my study material on my behalf, ठीक है। <clears throat> तो ये ऑथराइजेशन लेटर अगर भेज दोगे तब भी हो जाएगा और जाके आप कलेक्ट कर सकते हो। उसके अलावा जो नेक्स्ट अपडेट है वो है Original Degree को लेकर। जैसा कि आपको पता है कि IGNOU का 36 कॉन्वोकेशन अभी रिसेंटली 3 अप्रैल को कंडक्ट करवाया गया है एंड उसमें काफ़ी स्टूडेंट को Original Degree दिया गया, कम से कम 2 लाख से ज़्यादा स्टूडेंट हैं जो एलिजिबल थे। नाउ IGNOU में हमेशा ऐसा होता है कि बहुत सारे स्टूडेंट हैं जो कॉन्वोकेशन के बाद जो Original Degree होता है वो कलेक्ट करते ही नहीं है, या वो लोग अप्लाई ही नहीं करते, या उनको पता ही नहीं रहता है कि आपका जब ग्रेजुएशन कंप्लीट हो जाता है तो आपको मार्कशीट एंड प्रोविजनल सर्टिफिकेट मिलती है, लेकिन Original Degree के लिए तो आपको अप्लाई करना पड़ता है एंड जो प्रोविजनल सर्टिफिकेट रहता है वो नेक्स्ट कॉन्वोकेशन तक ही वैलिड रहता है, ठीक है। तो आपको हर एक एक जगह पे Original Degree की जरूरत पड़ेगी, लेकिन स्टूडेंट अप्लाई नहीं करते हैं। तो इसको लेकर लखनऊ रीजनल सेंटर ने टोटल एक लिस्ट रिलीज किया है, ट्वेंटी थर्ड कॉन्वोकेशन से लेकर थर्टी फिफ्थ कॉन्वोकेशन तक जो भी स्टूडेंट एलिजिबल हैं और उनको अभी तक डिग्री नहीं मिला है या उन्होंने लिया नहीं है तो उसका एक लिस्ट जारी किया है उन्होंने। यहाँ पे twenty third, twenty four, twenty six, twenty seven, twenty eight, twenty nine, thirty, इन सब का लिस्ट रिलीज किया है और यहाँ पे स्टूडेंट का नाम है। तो इस लिस्ट में अपना नाम चेक कर लेना। अगर आपने अपना डिग्री कलेक्ट नहीं किया है, इस लिस्ट में आपका नाम है, तो आप लोग सिंपली अपने रीजनल सेंटर पे जा सकते हैं। डिमांड ड्राफ्ट से आपको पेमेंट करना होगा, एक फॉर्म फिलअप करना पड़ेगा एंड आपको आपका डिग्री मिल जाएगा। तो जितने भी स्टूडेंट हैं, चाहे आप जिस भी रीजनल सेंटर से बिलोंग करते हो, ये तो लखनऊ रीजनल सेंटर ने लिस्ट जारी किया, लेकिन अगर मान लो अगर कोई और रीजनल सेंटर से आप बिलोंग करते हो और अगर आपने डिग्री नहीं लिया है तो आप सिंपली अपने रीजनल सेंटर पर विजिट करके एंड पेमेंट कर सकते हो डिमांड ड्राफ्ट के माध्यम से ऑफलाइन ही, एंड आपको आपका Original Degree मिल जाएगा। तो ये काम जरूर कर लेना। ये अभी लखनऊ रीजनल सेंटर ने रिलीज किया है। इस पेज का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया, तो यहां से आप लोग चेक कर सकते हो। उसके बाद से दरभंगा रीजनल सेंटर की तरफ से CLIS प्रोग्राम के जितने भी स्टूडेंट हैं उनका आई मीन इंडक्शन मीटिंग होगा, सॉरी ऑनलाइन काउंसलिंग शेड्यूल होगा, उसका लिस्ट जारी किया गया है। शेड्यूल बताया गया है कि किस किस दिन आपका काउंसलिंग होगा। काउंसलिंग यानी कि आपके क्लासेस कंडक्ट करवाए जाएंगे, ठीक है, एंड वो गूगल मीट से ही कंडक्ट करवाया जाएगा। तो यहाँ पे आप लोग को शेड्यूल बता दिया गया। तो दरभंगा रीजनल सेंटर के स्टूडेंट अगर CLIS प्रोग्राम से बिलोंग करते हैं तो इस काउंसलिंग शेड्यूल को नोट डाउन कर लेंगे। उसके बाद से दिल्ली थ्री रीजनल सेंटर की तरफ से BAG प्रोग्राम के स्टूडेंट जो है साइकोलॉजी जिनका Practical है, B P C C one zero one, one zero three, one zero five, one one zero, one one two, one one four, इनका Practical होने वाला है, तो उसका शेड्यूल जारी किया गया है दिल्ली थ्री रीजनल सेंटर की तरफ से। तो जो भी स्टूडेंट दिल्ली थ्री रीजनल सेंटर से बिलोंग करते हैं, बी ए साइकोलॉजी प्रोग्राम है उनका और ये सभी पेपर है, तो वो लोग ये शेड्यूल को नोट डाउन कर लेंगे और अपना Practical अटेंड कर लेंगे। सो ये सब था इस वीडियो में IGNOU की तरफ से और IGNOU के Different Regional सेंटर की तरफ से जो पांच इंपॉर्टेंट अपडेट किए गए हैं उसके बारे में मैं आप लोग को इन्फॉर्मेशन दे रहा था। मुझे उम्मीद है कि आप लोग को वीडियो पसंद आओगे। वीडियो को लाइक जरूर कर दे, सभी फ्रेंड के साथ शेयर करें ताकि उनको भी ये डिटेल इन्फॉर्मेशन मिल पाए। किसी भी तरह के डाउट के लिए आप लोग नीचे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं या मुझे डायरेक्टली कॉल करके भी अपना डाउट क्लियर कर सकते हैं। और अगर आप ah helpline चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हैं तो मेक श्योर आप लोग पहली फुर्सत में चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर ले। So thank you so much for watching this video. Have an awesome day. Thank you so much.